युवा विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant के खेल से प्रभावित हैं bcci के अध्यक्ष सौरव Ganguly. दरअसल आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि ये विकेटकीपर बल्लेबाज एक मैच विनर खिलाड़ी है। बता दें आपको कि टीम इंडिया के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज Ganguly ने साथ ही कहा है कि उन्हें मौजूदा टीम के कप्तान विराट कोहली और रोहित शर्मा की बल्लेबाजी देखना पसंद है। बता दें कि Ganguly ने एक ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस द्वारा कहा है कि कुछ शानदार खिलाड़ी हैं और बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में मुझे लगता है कि ये नहीं बताना चाहिए कि मेरा पसंदीदा खिलाड़ी कौन है। बता दें कि उन्होंने आगे कहा है कि मेरे लिए सभी पसंदीदा हैं, लेकिन मैं कोहली के खेल का लुत्फ उठाता हूं, मैं रोहित शर्मा के खेल का आनंद लेता हूं, वहीं Rishabh Pant को देखना भी मुझे पसंद है। बता दें कि उन्होंने कहा है कि मैं Rishabh Pant से प्रभावित हूं क्योंकि मुझे लगता है कि वो एक पूरा कंप्लीट पैकेज मैच विनर है। बता दें कि उन्होंने आगे कहा है कि जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी शानदार हैं। मुझे शार्दुल ठाकुर बहुत पसंद है क्योंकि उनमें हिम्मत है और जूझबूझ के साथ वो नजर आते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि Ganguly ने आगे कहा है कि भारत के क्रिकेट के अपार प्रतिभा है। जब सुनील गावस्कर थे तो लोग सोचते थे कि उनके बाद क्या होगा, तब सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, अनिल कुंबले आए। जब तेंदुलकर द्रविड़ ने इस खेल को अलविदा कहा तो विराट कोहली, रोहित शर्मा और Rishabh Pant जैसे धमाकेदार खिलाड़ी हैं। बहरहाल ऐसे में आपको बता दें कि ipl शुरू होने में अब ज्यादा समय नहीं बचा है। बता दें कि ipl का 14वां सीजन 9 अप्रैल से शुरू होने जा रहा है और delhi कैपिटल्स की कमान इस बार Rishabh Pant संभालेंगे। बता दें आपको कि श्रेयस अय्यर चोटिल होने के कारण ipl के 14वें सीजन से बाहर हो गए थे, जिसके चलते Rishabh Pant को delhi का नया कप्तान बनाया गया है। ऐसे में ये देखना बेहद दिलचस्प हो जाएगा Rishabh Pant का प्रदर्शन कप्तान के रूप में कैसा रहता है। ANP news room की रिपोर्ट।